इंडियन ओपन पोलो टूनमेंट में जिंदल पैंथर ने जैसा आगास किया था अंजाम वैसा नहीं हो सका एचीवर्स ने खिताबी भणनत में शांदार खेल दिखाते हुए साथ पांस जीत दर्ज की और इंडियन ओपन पोलो का पर कबजा जमा लिया कप्तान नवीन जिंदल की कप्तानी में जिंदल पैंथर के टीम में सिमरन शेर्गिल जेपी क्लार्किन और मिगुल साराविया जैसे वर्ल्ड क्लास खिलाड़े मौजूद थे तो वहीं अचीवर्स के टीम में अभी मन्यू पाठक निकोलास पेपर डेनिस ओटमेंटी और धूप पाल गोदारा जैसे दिगज खिलाड़ी शामिल थे पहले चकर के खेल में जिंदल पैंथर के खिलाड़े में अचीवर्स के गोल पोस्ट पर शुरुवाती हमले तो किये लेकिन कोई भी गोल नहीं हो सका और इसी का फायदा उठाते हुए अचीवर्स के टीम में दो गोल दाग दिये अचीवर्स के तरफ से ये दोनों गोल निकोलेस पेपर ने दागे और इसी के साथ पहला चकर खत्म हो गया जिसमें अचीवर्स के टीम दो शुने से लीड कर रही थी दूसरे चक्कर में जिंदल पैंथर ने अपने रणनीती में आप्रामक का भरी और एक के बाद एक तीन गोल दागे कहला गोल सिम्रन शेरगिल के नाम रहा तो दूसरा गोल जैपी क्लार्किन के स्टिक से निकला और तीसरा गोल किया जिंदल पैंथर टीम के कपटान नवीन जिंदल ने जिंदल पैंथर की तरफ से इतने हमलों का दबाव एचीवर्स पर साफ दिखा और दूसरे चकर में एचीवर्स के तरफ से कोई भी गोल नहीं हो सका दूसरे चक्कर में जिंदल पैंथर की टीम को तीन-दो से बड़ा थासिल हो गई तीसरे चक्कर में दोनों टीमों की तरफ से कोई गोल नहीं हुआ लेकिन चक्कर के खत्म होने से ठीक पहले पेनल्टी पर धुफपाल गोदारा ने गोल कर मैच को बराबरी पर ला दिया तीसरे चक्कर के बाद स्कोर तीम-टीम की बराबरी पर आ गया चौते चकर का खेल और विद दिल्चस्प हो गया जिंदल पैंथर की तरफ से कोई भी गोल नहीं हो सका जबकि एचीवर्स ने इस चकर में एक गोल के साथ बड़ा थासिल कर ली चौते चकर के बाद जिंदल पैंथर के खाते में तीन गोल तो एचीवर्स के पास चार गोल थे पांचवे चक्कर में जिंदल पैंथर पर फिर एचीवर्स हावी हो गए और अभी मन्यू पाठक ने गोल कर दो गोल के बढ़ा टीम को दिला दी लेकिन जिंदल पैंथर टीम के स्टार के लाड़े सिमरन शेर गिल और फिर जेपी क्लार्किंग के स्टिक से निकले गोल ने मैच को फिर बराबरी पल्ला खड़ा किया यानि पांच में चक्कर में स्कोर पांच-पांच से बराबर हो गया छटे और आखरी चकर में रोमांच चरम पर पहुँच चुका था लेकिन यहाँ पर एचीवर्स की रणनी की कारगर साबित हुई अभी मन्यू पाठक ने बैक-टू-बैक दो गोल दागे और मुकाबला साथ-पांच से अपने नाम कर इंडियन ओपन पोलो का पर कबज़ा जमा लिया जिंदल पैंथर की टीम को भले ही इस खताबी मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा हो लेकिन अब तक कि सीजन में यहाँ तक कर सफर भी सराहनी रहा है स्पोर्ट्स डिस्क न्यूस बाल इंडिया